नमस्कार दोस्तों, हमारे एक स्टूडेंट ने इस प्रश्न को भेजा है और कहा है कि यह प्रश्न उससे हल नहीं हो पा रहा है, तो सर इसे समझा दीजिए। तो आइए जानते हैं इस प्रकार के प्रश्नों को हम किस प्रकार से हल कर सकते हैं। ये जो प्रश्न है कक्षा आठवीं के प्रश्नावली दो दशमलव दो का पहला प्रश्न का प्रश्न क्रमांक सी है। इस प्रकार के प्रश्न को हल करते समय आपको दो चीज़ विशेष रूप से देखनी पड़ती है। पहला, दोनों का आधार एक जैसा है क्या? आप देख रहे हैं यह जो है घातांक वाले प्रश्न है। इसमें आधार ऋण पाँच है और इसमें आधार ऋण एक बटा पाँच है। इस आधार पर दोनों एक जैसा नहीं हुआ। अब यहाँ पर अगला जो आपका फोकस जाना चाहिए वो इस बात पर जाना चाहिए कि क्या दोनों के घातांक एक जैसा है। तो यहाँ पर इसके घातांक में तीन है और इसके घातांक में दो है। इस आधार पर ना तो आधार समान है और ना ही इसके घातांक समान है। ऐसे प्रश्नों को आप किस प्रकार से हल कर सकते हैं इस वीडियो में हम बताएंगे। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Ujjwal Lakshya, जिसमें आप गणित को सीखते हैं बहुत ही बेसिक तरीके से। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। वीडियो कैसा लगा इस पर कमेंट भी कीजिएगा। आइए इसको हल करते हैं। देखिए, इसमें ना तो आधार एक जैसा है और ना ही घात एक जैसा है, तो हमें दोनों में से किसी एक चीज़ को एक जैसे बनाना होगा। लेकिन हम यहाँ पर घात को एक जैसा नहीं बना सकते, इसलिए हम इसके आधार को एक जैसा बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर ऋण पाँच है और यहाँ पर ऋण एक बटा पाँच है। तो हमें गणना करने में पाँच के साथ कोई भी हम कैलकुलेशन करते हैं तो बहुत ही सुविधा होती है। तो हम कोशिश करेंगे कि ऋण पाँच इसका है तो इसको भी हम ऋण पाँच बना दें, लेकिन कैसे बनाएं? तो आपने एक सूत्र पढ़ा होगा, ए का घात एम बराबर एक बटा ए का घात ऋण एम। अर्थात यदि हम दिए गए संख्या के घात का चिन्ह को बदल दें तो जो संख्या रहती है उसको एक के बटे में लिखना होता है। ठीक है, इसी फार्मूले को हम यहाँ पर उपयोग करने वाले हैं। तो सबसे पहले ये हो जाएगा ऋण पाँच का घात तीन, ये तो ज्यों का त्यों रहेगा। अब भागित का चिन्ह लगाएंगे। अब यहाँ पर ए के जगह में आ गया ऋण एक बटा पाँच और एम के जगह आ गए है दो, तो उसके अनुसार से एक बटा ये एक जो है इसके बदले में आए हैं और यहाँ पर जो बटा का चिन्ह है वो इस बटा से लिए हैं। अब यहाँ पर ए का घात ऋण एम है तो ए अर्थात ऋण एक बटा पाँच का घात ऋण एम अर्थात ऋण दो। ठीक है, अब इसको आपको हल करना है। देखिए बहुत सरल तरीका आपको बता रहा हूँ, समझिएगा, एक एक स्टेप को आप समझिएगा। इसको तो आपको ज्यों का त्यों लिखना है, तो ये हो जाएगा ऋण पाँच का घात तीन, ठीक है। उसके बाद ये भागित का चिन्ह है। अब यहाँ पर इसको पढ़ा जाए तो एक भागित ए है, अर्थात इसमें से इसको भाग करना है, तो ये हो जाएगा एक बटे के नीचे बटा हो तो जानते हैं, तो ये हो जाएगा एक बटा एक गुणा ऋण पाँच बटा एक, ठीक है। इसको तो हल करना आप जानते ही हैं। अब ये पूरे का घात जो है ऋण दो हो जाएगा, ठीक है। अब इसको आप हल करेंगे तो ऋण पाँच का घात तीन भागित, अब इसके भी बटे में एक है, इसके भी बटे में एक है, अर्थात बटे में एक ही आएगा, तो बटे में लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब एक का गुणा हम किसी भी के साथ करते हैं उसका मान में कोई बदलाव नहीं होता, तो ये हो जाएगा ऋण पाँच का घात ऋण दो, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दोनों का आधार एक जैसा हो गया। अब दोनों का आधार एक जैसा है और भाग का चिन्ह है, तो आप इसमें एक फार्मूला लगाइए, ए का घात एम भागित ए का घात एन बराबर ए का घात एम ऋण एन, ठीक है। ये आप जानते ही हैं इस सूत्र को। अब इसका उपयोग हम इसमें करेंगे तो देखिए ए के स्थान पर क्या है, ऋण पाँच है, एम के स्थान पर तीन है और एन के स्थान पर ऋण दो है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, बराबर ए का घात एम ऋण एन अर्थात ऋण पाँच का घात तीन ऋण ऋण दो, ठीक है। अब इसे आप हल करेंगे तो ये हो जाएगा ऋण पाँच का घात तीन धन दो, क्योंकि ऋण और ऋण का गुणा धन होता है, तो इस प्रकार से ऋण पाँच का घात पाँच होगा। अब इसे आप हल करेंगे तो क्या होगा, इसका उत्तर किस में आएगा, ऋण में आएगा। तो आप जानते हैं इसको किस प्रकार से हल कर सकते हैं। इसमें हम ऋण एक को अलग करेंगे, ऋण एक का घात पाँच गुणा पाँच का घात पाँच, ठीक है। अब इसको हम आगे हल करते हैं तो ये हो जाएगा ऋण एक का घात पाँच, यहाँ पर विषम संख्या है तो इसका उत्तर ऋण में ही आएगा। अब गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच, क्यों हमने पाँच बार किया, क्योंकि पाँच के घात में पाँच है। अब आप इसे गुणा करेंगे, पाँच पंचे पच्चीस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस और छः सौ पच्चीस को पाँच से गुणा करेंगे तो मिलता है तीन हज़ार एक सौ पच्चीस। आप गुणा करके देख लीजिए। अब चूंकि यहाँ पर ऋण है ऋण एक है तो ऋण का गुणा अगर इससे करेंगे तो इसका उत्तर ऋण में आएगा और यही आपका आंसर है। तो इस प्रकार से आप इस प्रश्न को बना सकते हैं। ऐसे कुछ प्रश्न यदि आपके भी मन में है, कोई प्रश्न आपसे नहीं बन पा रहा है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपको सरल तरीका से उसके हल को अवश्य बताएंगे। आप जुड़े रहिए हमारे चैनल Ujjwal Lakshya से, जिसमें आप सीखते हैं गणित को बहुत ही सरल तरीके से। धन्यवाद।